जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ।
तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं। मैं आशा करेंगे दोस्तों वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
वो बात कर रहे हैं कि जनाब हम ये Pakistan का आज़ाद कश्मीर भी लेंगे, और ये फिर एक किस्म का हमारे ज़ख्मों पे नमक भी रखने वाली बात है।
After all, we are all judged by what we do at home and not what we say abroad.
ये क्योंकि सिर्फ गुफ्तगू नहीं होती है, मैंने जिस तरह कहा मोदी साहब जो है उन्होंने वो बालाकोट वाला वाक़या हुआ था,
आपको जो हम जज करेंगे, आगे से आपको जो हम जज करेंगे वो करेंगे आप अपने सिटीजन्स के साथ किस तरह बर्ताव करते हो उसके बेसिस पे हम जज करेंगे। हम इसके बेसिस पे जज नहीं करेंगे कि आपका कोई टुच्चा बैठ के 40 पे, पेज की रिपोर्ट निकाल के हमारे पास भेज दे।
मोदी साहब ये कह चुके हुए हैं कि जनाब देखिए हमने ये बगैर गोली चलाए जो है, और ये खबरें भी छप रही, एनालिसिस भी हो रहा है, बगैर गोली चलाए Pakistan तबाह कर दिया।
Pakistan ईरान के साथ काम नहीं कर सकता। Pakistan ने अगर ईरान के साथ गैस पाइपलाइन पे काम किया तो सैंक्शंस देखनी पड़ सकती हैं, ऐसा कहना है अमेरिका का। लेकिन वही अमेरिका Bharat को कुछ नहीं कहता जब Bharat कहता है कि वो चाबहार पोर्ट पे ईरान के साथ और अफगानिस्तान के साथ काम करेगा।
इंडिया से ख़ास तौर पे अगर कर लें तो हमारे आ, हमारे लिए ज़्यादा बेहतरी है, वो इसलिए कि उनके मामला ठीक चल रहे हैं।
सामने वाला भी तो तैयार हुआ साहब। हाँ।
मगर वहाँ प्रॉब्लम ये आती है कि वहाँ पे इस वक्त फ़िज़ा जो है वो कोई मुवाफिक नहीं है बिल्कुल भी, Pakistan के लिए बिल्कुल भी नहीं है।
Pakistan के लिए स्पेशली।
यकीनन उसमें कहीं ना कहीं Bharat की इकॉनमी का रोल भी जरूर रहा होगा, इसलिए कि जब आपके पास पैसा होता है, आपकी फॉरेन पॉलिसी अच्छी होती है या इंडिपेंडेंट होती है, तो आप रशिया से भी ऑयल लेते हैं, आप ईरान के साथ भी काम कर सकते हैं और जहां मर्जी आप बात कर सकते हैं।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, US यूनिवर्सिटीज में विरोध प्रदर्शन बढ़ता जा रहा है। कई विश्वविद्यालयों में प्रदर्शन कर रहे छात्रों और पुलिस के बीच झड़प हुई। कई लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार भी किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार दक्षिणी कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय ने अपने परिसर को बंद करने की घोषणा की है। अमेरिका के विश्वविद्यालयों में हो रहे विरोध प्रदर्शन पर Bharat के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने प्रतिक्रिया दी है। मीडिया ब्रीफिंग के दौरान विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा, लोकतांत्रिक देश को विशेष रूप से दूसरे लोकतांत्रिक देश के लिए समझ को प्रदर्शित करना चाहिए, क्योंकि हम सभी का मूल्यांकन इस बात से किया जाता है कि हम घर पर क्या करते हैं, ना कि हम विदेश में क्या कहते हैं। उन्होंने कहा कि Bharat अमेरिकी यूनिवर्सिटीज में हो रहे प्रदर्शन पर अपनी नजर बनाए हुए है।
इंडियन एम्बेसी Bharat के छात्रों के संपर्क में है। जब भी किसी मुद्दे को हल करने की आवश्यकता होगी तो Bharat उस पर विचार करेगा।
दूसरा हिट हुआ कि जी उन्होंने एक किसी ने सवाल पूछा कि भाई ये जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी और दूसरे यूनिवर्सिटीज में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, इसका, इसके बारे में Bharat का क्या कहना है? इन्होंने बोला कि हमारे स्पोक्स पर्सन ने बोला कि भाई we have seen the reports on the matter and हम लोग इस चीज को बहुत क्लोजली फॉलो कर रहे हैं, लेकिन हम एक चीज बोलना चाहेंगे कि साहब हर डेमोक्रेसी में एक बैलेंस होना चाहिए between freedom of expression and sense of responsibility along with public order, ठीक है। और उन्होंने एक और चीज बोली कि देखिए डेमोक्रेसी जो होती है ना, उनको एक, एक अंडरस्टैंडिंग दिखानी पड़ती है to, to other responsibilities, other, uh, democracies, क्योंकि देखिए आपको जो हम जज करेंगे, आगे से आपको जो हम जज करेंगे वो करेंगे आप अपने सिटीजन्स के साथ किस तरह बर्ताव करते हो उसके बेसिस पे हम जज करेंगे। हम इसके बेसिस पे जज नहीं करेंगे कि आपका कोई टुच्चा बैठ के 40 पे, पेज की रिपोर्ट निकाल के हमारे पास भेज दे और हम अपना सिर पकड़ के बैठ जाएं, या आपका कोई पॉलिटिशियन आके कुछ ह्यूमन राइट्स, ह्यूमन राइट्स का कोई जवाब, कोई इधर उधर डायलॉग्स मार दे और हम सिर पकड़ के बैठ जाएं भाई क्या करना है। ना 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 ना, हमारी जजमेंट आपकी होगी is not because of the way that your diplomats talk, it will be by the way आप अपने लोगों के साथ किस तरह बर्ताव करते हैं, हम उसको जज करेंगे। तो प्लीज आप जरा एक बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करिए बिटवीन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। आप प्रोटेस्ट को ऐसे रोंद नहीं सकते हैं।
Pakistan ईरान के साथ काम नहीं कर सकता। Pakistan ने अगर ईरान के साथ गैस पाइपलाइन पे काम किया तो सैंक्शंस देखनी पड़ सकती हैं, ऐसा कहना है अमेरिका का। लेकिन वही अमेरिका Bharat को कुछ नहीं कहता जब Bharat कहता है कि वो चाबहार पोर्ट पे ईरान के साथ और अफगानिस्तान के साथ काम करेगा। यकीनन उसमें कहीं ना कहीं Bharat की इकॉनमी का रोल भी जरूर रहा होगा, इसलिए कि जब आपके पास पैसा होता है, आपकी फॉरेन पॉलिसी अच्छी होती है या इंडिपेंडेंट होती है, तो आप रशिया से भी ऑयल लेते हैं, आप ईरान के साथ भी काम कर सकते हैं और जहां मर्जी आप बात कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं है और आप हर कुछ दिन के बाद आईएमएफ के दर पे जाएंगे, वर्ल्ड बैंक के आगे नाक रगड़ेंगे और भीख मांगेंगे, तो फिर यही होगा कि अमेरिका आपसे कहेगा कि जी ना आप रशिया से ऑयल ले सकते हैं, ना आप ईरान के साथ गैस पाइपलाइन पे काम कर सकते हैं। यही सब कुछ इस वक्त Pakistan के साथ हो रहा है कि Pakistan को यही सूरत हाल देखने को मिल रही है कि बार बार अमेरिका की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जी आप जो है, यानी Pakistan जो है वो ईरान के साथ काम नहीं कर सकता, Pakistan ईरान के साथ गैस पाइपलाइन पे काम नहीं कर सकता। जबकि दूसरी तरफ कई लोगों का ये भी कहना है कि अगर Bharat कर सकता है तो Pakistan क्यों नहीं। अगर Bharat चाबहार पोर्ट पे काम कर सकता है ईरान के साथ, जबकि ईरान पे सैंक्शन अभी भी हैं, इसके बावजूद Bharat को कुछ नहीं कहा जा रहा, तो Pakistan को क्यों? तो उन मासूम और भोले भाले लोगों के लिए मैं यही बता रही हूँ, आप लोगों को बताने की कोशिश कर रही हूँ कि हमारे पास पैसा नहीं है, हम बार बार भीख मांगने जाते हैं अमेरिका की तरफ। बार बार कहा जाता है कि आईएमएफ से पैसा दे दीजिए, वर्ल्ड बैंक से पैसा दे दीजिए, या फिर सऊदी अरब से कह दीजिए कि वो हमें पैसा दे दे, क्योंकि सऊदी अरब का भी हमेशा यही कहना होता है कि Pakistan पहले आईएमएफ से ले ले, उसके बाद सऊदी अरब जो है वो हमारे ऊपर रहम खा के कुछ पैसा हमें दे देगा। तो हमारा कोई कंपैरिजन बनता नहीं है Bharat के साथ। बात करेंगे टर्की की, और टर्की के जो प्रेसिडेंट है यानी तुर्किया के जो प्रेसिडेंट हैं, जी हाँ, वो गए हैं इराक। और बताया ये जा रहा है कि जी इराक गए हैं तुर्किया के प्रेसिडेंट तकरीबन 12 साल के बाद। जी हाँ, 12 साल के बाद जो है ये ऑफिशियल ट्रिप जो है वो ल, वो लग रहा है, ये ऑफिशियल ट्रिप पे गए हैं, विजिट पे, ऑफिशियल विजिट पे गए हैं और तुर्किया के प्रेसिडेंट इराक। और इसका मतलब ये है कि आपस में कुछ कंट्रीज जो हैं वो बातचीत करने के लिए तैयार हैं, कुछ लोगों के अपने आपस के जो टर्म्स हैं वो बेहतर होने जा रहे हैं, जो कि यकीनन एक अच्छी बात है। नवाज शरीफ साहब जी आ, कल चले गए हैं चाइना। जी हाँ, पाँच दिन का उनका भी ऑफिशियल विजिट है। डिटेल्स अभी तक हमारे पास नहीं आई हैं कि वो किस लिए गए हैं, क्या बात करने गए हैं, क्यों गए हैं, क्या मांगने गए हैं, क्या देने गए। मेरे ख्याल मांगने ही गए होंगे, देने तो कुछ नहीं गए होंगे, गोली देने गए होंगे, पैसा मांगने गए होंगे, ये हो सकता है। लेकिन खैर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो चाइना के विजिट पर हैं, फाइव डेज वो चाइना में गुजारेंगे। डिटेल्स कोई आई नहीं है कि क्या वाकई में उनको किसी ने बुलाया था, ऑफिशियली उनको इनवाइट किया गया था या खुद ही चले गए। वैसे हमारे यहाँ तो लोगों को आपको पता है कि खुद भी चले जाते हैं और चाइना तो बहुत ही जाया करते हैं, यानी एक ज़माने में जरदारी साहब भी बहुत जाया करते थे, वो भी सभी को मालूम है कि क्या हाल था कि जो चाइनीज प्रेसिडेंट थे वो वेलकम करने के लिए भी कोई ख़ास हमें खुश दिखाई नहीं देते थे कि भाई तुम तो रोज़ ही मुंह चक्कर आ जाते हो। तो यही हाल जो है अब दोबारा लग रहा है, इसलिए कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो चाइना पहुंच चुके हैं और किस मिशन पर हैं, क्यों गए हैं, इस बारे में कोई भी बात जो है अभी तक ना तो पीएमएलएन ने बताई है, ना ही गवर्नमेंट की तरफ से कोई बात की गई है कि आखिर इनके जाने का क्या रीजन था और क्या वो अचीव करने के लिए गए। बहरहाल बात करेंगे Pakistan से लूटा हुआ पैसा वापस लाया जाए तो डॉलर।
थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहां तक देखने के लिए, यानी कि आपने कंप्लीट वीडियो देखा, मतलब आपको कुछ ना कुछ तो इंटरेस्ट जगा था इस वीडियो के माध्यम से। तो बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी है comment में लिखकर जरूर बता दीजिए। फिलहाल दोस्तों आपसे विदाई ले रहे, लेकिन मिलते हैं और अपने वीडियो में आपके साथ। टिल देन, जय हिंद, जय Bharat.
जय हिंद, जय Bharat.